सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील और congress नेता अभिषेक मनु सिंघवी ने पहले ही कह दिया था कि अगर राहुल की गिरफ्तार किया गया तो bjp के ताबूत की आखिरी कील साबित होगी। तो क्या भारतीय जनता पार्टी ने ताबूत में आखिरी कील गाड़ दी है? क्या rahul gandhi को गिरफ्तार करने की तैयारी पूरी हो चुकी है? क्या rahul gandhi की एक बार फिर से सांसदी जाएगी? नेता प्रतिपक्ष का पद जाएगा? ये सवाल इसलिए है क्योंकि rahul gandhi ने पहले ही कह दिया था कि उन्हें सूत्रों के हवाले से जानकारी मिली है। ED के अधिकारियों ने उन्हें फोन करके बताया है कि उन पर छापेमारी होने वाली है। ED के अधिकारी का कहना है कि rahul gandhi को नोटिस भेजा जा सकता है, rahul gandhi पर रेड होगी। तो क्या कहा है ED के अधिकारी ने, कैसे पूरे के पूरे प्लान को लीक कर दिया है, आपको बयान सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले खबर का बैकग्राउंड फटाफट से बता देते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि rahul gandhi ने पहले ही कह दिया था कि जो चक्रीय को लेकर उन्होंने बयान दिया था सदन में खड़े होकर, और भारतीय जनता पार्टी बौखला रही है, इसलिए उन पर छापेमारी ED की अधिकारी ने फोन करके बताया। rahul gandhi ने कहा है कि मैं डरने वाला नहीं हूं, मैं बाहें फैलाकर ED का इंतजार कर रहा हूं। और चक्रव्यूह वाले बयान तो आप जानते ही होंगे, rahul gandhi ने किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की धज्जियां उड़ाकर रख दी। rahul gandhi ने सदन में खड़े होकर कहा कि भारत का पूरा का पूरा सिस्टम छह लोग चला रहे हैं। ये, ये एक चक्रव्यूह है और इस चक्रव्यूह में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi, गृह मंत्री अमित शाह, अजीत डोभाल, अंबानी, अडानी और मोहन भागवत शामिल हैं। rahul gandhi ने जैसे ही सदन में खड़े होकर ये भाषण दिया, rahul gandhi का भाषण काट दिया गया। अब जानते हैं कि किस तरीके से rahul gandhi के भाषण से मोहन भागवत, अडानी, अंबानी और अजीत डोभाल के शब्दों को हटा दिया गया। तो जब इन नामों को हटाया गया तो अंदेशा हो गया था कि भारतीय जनता पार्टी ब-, कितना बौखला रही है। इसलिए rahul gandhi ने कहा कि जो ED की, जो ED की छापेमारी होगी, मुझ पर रेड होगी, एक्शन हो सकता है, क्योंकि rahul gandhi अच्छे से समझते हैं कि जनता, भारतीय जनता पार्टी क्या खेल कर सकती है। पहले भी ये हुआ था और एक बार फिर से वही होता हुआ नजर आ रहा है। आप अच्छे से जानते हैं कि जब सदन में rahul gandhi अडानी और modi की तस्वीर लेकर पहुंचे थे तो पहले तो rahul gandhi के भाषण को काटा गया, उसके बाद मानहानि का केस हुई, केस हुआ, सजा हुई, सांसदी चली गई, घर छिन गया। सुप्रीम कोर्ट ने rahul gandhi की सांसदी को बहाल किया। तब क्या हुआ था किसी से छुपा नहीं है। एक बार फिर से वही कुछ होता हुआ नजर आ रहा है। इस पर rahul gandhi का कहना है कि उन पर एक्शन होगा, उन, उन पर छापेमारी होगी। ED के अधिकारी ने बाकायदा उन्हें फोन करके बताया।
सदन चल रहा है। देश का दुर्भाग्य है कि ऐसा लुच्चा झुट्ठा एलओपी हुआ है। सदन में आके बोलना चाहिए।
वो बताएं कि कौन व्यक्ति उनको फोन किया।
ये भाषण है bjp सांसद गिरिराज सिंह का। कहना है कि इतना झूठा एलजीपी हुआ है जो कि सदन में खड़े होकर झूठ बोलता है। गिरिराज सिंह का कहना है कि बताएं कि किस अधिकारी ने उन्हें फोन किया और कौन उन पर छापेमारी करने वाला। तो तब तो rahul gandhi ने कहा था, तब वो भारतीय जनता पार्टी का कहना था कि rahul gandhi झूठ बोल रहे हैं, लेकिन अब जब बिग ब्रेकिंग निकलकर सामने आ गई है, खबर निकलकर सामने आ गई है, तो भारतीय जनता पार्टी उस पर, पर बयान पलटने का सोच रही है। आपको बता दें कि rahul gandhi पर ED की छापेमारी की तैयारी पूरी कर ली गई है और अब तो बिग ब्रेकिंग भी निकलकर सामने आई है।